हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब बटन में क्लिक करे और इसके बाद जो दी गई है Notification Bell में क्लिक करिए और हमारे चैनल में दिये गई जितने भी वीडियोज हैं और जो भी नए वीडियोज अपलोड होते हैं उसकी जानकारी आपको लगतार मिलती रहेगी इसके बाद अगला option दिया गया है page layout group में और वो है break option देखें इसमें अलग-अलग option दिये गए है insert page break, remove page break और reset all page break तो insert page break का क्या आर्थ होता है अगर हम इस प्रकार से भी print preview देखेंगे अपने worksheet का तो हमको print preview कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा लेकिन हम माली जी हम चाहते हैं कि जो इतना भाग है वो इस page में आ जाए वांकी का भाग जितना है वो अगले page में चला जाए तो हम क्या करेंगे जहां से भी आपको page break करना है वहां पे आप इस प्रकार से करजर रखिए और यहां से जाकर के insight page break में क्लिक कर दीजिए तो देखें जहां पी आप करजर रखेंगे तो इसकी line के एक line पहले से एक cell पहले से page break हो जाएगा अगर यहां से करना था तो यहां रखना था ठीक है अब page break करने से क्या हो गया यह एक अलग page में बढ़ गया यह जो square सा भात दिखाई दे रहा है यह अलग page में दिख गया यह अलग page में आ गया है page break कहते हैं इसको अगर आपको अपने document को page break के रूप में देखना भी है तो view में चले जाएए और यह देखे page break preview है जैसी page break preview में आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यह देखें जहां से भी आपने break किया था वो एक अलग page में बढ़ गया फिर उसके बाद अलग page में बढ़ गया फिर अलग page में बढ़ गया मतला matter ही वो अलग page में चला जाता है तो उसको बोलते हैं page break preview इसी प्रकार से page layout में हम आएंगे और माल लीजिये अब हम इस page break को हटाना चाहते है तो हटाने के लिए हम यहाँ पर आएंगे और रिमूप page break में कलिक करेंगे तो page break रिमूप हो जाएगा अन्माली जी हम चाहते हैं इसके पहले से page break लगाना तो करज़र यहाँ पर रखेंगे break में जाएंगे insert page break में करेंगे देखे अब इतना matter जो है आपका एक page में आ जाएगा जितने बार भी लगाना हो दूसरी बार भी लगाना हो फिर यहां करदर रखिए आप break में जाएए फिर insert page break में करिए यह देखे यहां सी page break होगा यहां सी page break होगा और जब आप इसका view में जाएंगे view tab में जाएंगे page break preview में देखेंगे तो page break preview में आपको इस तरीके से दिखाई देगा page 1 यहाँ पर जहां भी आपने page break किया हुआ है ऐसा page break जो है वो अलग-अलग दिखाई देने वाला है फिर normal में चले जाते हम फिर उसके बाद हम page layout में आते हैं break में आते हैं remove करने से remove हो जाएगा reset all page break जैसे हम reset करेंगे तो जैसा पहले था page break वैसा हो जाएगा जैसा पहले था वैसा हो जाएगा और remove अधी करना चाहेंगे तो सारे page break हमारे remove हो जाते हैं reset क्या करता है, reset कर देता है, जैसे पहले था आपका page, वैसा page break हो जाएगा, यह था page break option, अगला option दिया गया है, page setup के अंतरगर print titles option, तो print title option को समझने के लिए, जैसे हम इस option में click करेंगे, तो यह page setup का dialogue box खुल जाएगा, इसका use हम समझते हैं, कि इस print titles का उपयोग क्या होता है उसे समझने के लिए हम एक दूसरी work sheet को इस्तमाल करते हैं, और वो हमारी दूसरी work sheet है, इस प्रकार से माली जीये, हमने एक work sheet open की हुई है, इस work sheet में हम देखेंगे कुछ data हमारा इस प्रकार से दिया गया है, और इस data को अगर हम heading दी गई है, जो से हम थोड़ा सा अलग से दिखाने के लिए थोड़ा सा उसको bold कर लेते हैं, उसमें किसी प्रकार का color दे देते हैं इस तरीके से, और उसकी size को भी increase कर लेते हैं, ठीक है, एक keyword planner Google से निकाला गया एक आपका data है, तो इस तरीके से दिखाई दे रहा है, इसमें भी filter लगा हुआ हुआ है, filter हम हटा देत इसमें जाएंगे, print preview देखेंगे, तो आपको यह पता चलेगा, ठीक है, यहां से हम margin को show कर लेते हैं, और इसको थोड़ा सा ऐसा करते हैं, तो यह देखे, अब हमारा heading जो है, यहां दिखाई दे रही है, next page में जाएंगे, अब आप next page में एक चीज देखिए, next page में आपक heading दिखाई दे रही थी, यदि हम इस तरीके से जो है, देखना चाहते हैं, कि जो भी matter हमने यहां पर बनाया हुआ है, हर page में heading में दिखाई दे, तो उसके लिए हम page layout के अंतर का print title, मतलब जो title है, उसको हर page में print कराने के लिए, इस print title copy करेंगे, उसके लिए जैसे हम इस button मे क्लिक करेंगे, तो हमारा dialogue box हो जाएगा, dialogue box में rows to repeated top option, rows to repeated top, जैसे हम इस button में क्लिक करेंगे, और हम चाहते हैं कि क्या repeat होर page में, यह वाला heading है, वो repeat होर page में, तो हमने rows to repeated top को select कर लिया, उसके बाद हम यहां पर ok करेंगे, ok करने के बाद जब हम अब print preview देखेंगे, print preview जब next page में जाएंगे, तो यह next page में भी heading आ रही है, फिर next page में क्लिक करेंगे, तो next page में भी heading आ रही है, इस तरीके से हर page में अगर आपको heading को repeat कराना बिना type की, नहीं तो आप क्या करते, इसको select करते, copy करते, फिर ढूंडते हैं कि कहां पे page खता मुरा यह, फिर यहां paste कर अगर हजार page है, तो हजार बार आपको इस title को paste करना पड़ता, लेकिन उससे बचने के लिए automatic हर page में heading देते जाए, हम किस का उपयोग करेंगे, print titles का उपयोग करेंगे, और इसमें जाएंगे, यहां पर click करेंगे, उस heading को select कर लेंगे, जिस heading को हम हर page में repeat करना चाहेंगे, और उसके बाद जैसे हम print preview देखेंगे, तो हमारा हर page में document है, हर page में हमारा matter रिपीट होगा, यह कहलाता है हमारा कौन सा option, print titles के अंतरगत, rows to repeat at top option, इसे अभी हम हटाते हैं, हटाने के लिए select करके delete कर दीजिए, फिर okay button में click करिए, तब ही जाकर के हटता है, print titles हमने हटा द दीखेंगे, और वो है column to repeat at left option, column to repeat at left option, इसका क्या use होता है? जैसे row को repeat किया गया है, वैसे column को repeat किया जाएगा. लेकिन column को repeat करने के लिए वैसा हमारे पास document होना चाहिए तो चलिए, इस document को यदि हम ऐसा बनाते हैं कि हम column को repeat करने वाला बनाए तो उसके लिए हम एक नया तयार करते हैं ठीक है, एक नया document हम तयार कर लेते हैं उसके लिए हम पूरे matter को इस प्रकार देखें और इतने भाग बसको select करते हैं, यह लेजिए और इसको करते हैं, copy, वर्कशीट में जाते हैं, और यहां करकर रखते हैं, home में जाते हैं, paste special में जाते हैं, paste assessment में, transpose में क्लिक करते हैं, इस तरीके से document बनाना आपको बता रहे थे, कि जो चीज़ यहां पर कैसे दी गई है, heading के रूप में दी गई है, मतलब column की heading के रूप में, वहीं पर यह row की heading के रूप में हो गई, अब जब आप इसका print preview देखेंगे, कई बार हमारा matter worksheet का matter कुछ इस प्रकार से भी हो सकता है, और जब आप इसका print preview देखेंगे, यह देख नेक्स page में heading खतम हो जाती है, तो अब यह column की तरह बर्क करेगा, तो इस column को अगर हर page में repeat कराना चाहते हैं, तो page layout में आईए, printed titles में जाईए, और अब select करिए column to repeat at left की जगा, इस button को click करिए, और इसको select कर दीजिए, तब पूरा column select हो गया, और जब पूरा column select हो जाएगा फिर प्रिव्यू देखोगे, तो पहले page में भी आपको को यह column दिखाई लगा, next page में जाओके तो next page में भी दिखाई देगा, फिर next page मे जाओके फिर next page में दिखाई लगा, पिर next page में जाओके अच्छे करके, column जो हो हर page में अगर हम को repeat करना है, इसके लिए हम printed titles के अंतर हट जाएगा तो यहां हमने सीखा प्रिंट टाइटल्स का उपियो कि कैसे हम अगर हमारा मैंटर बहुत सारा है और अगर हम जो कॉलम की हैडिंग उसको हर पेज में रिपीट कराना चाहते हैं तो यहां पर हम इस्तमाल करेंगे किसका रोज टू रिपीट अट टॉप का और कब करेंगे जब हमारी कॉलम की हैडिंग इस प्रकार से दी गई है यह था प्रिंटे टाइटल्स का उपियोग